दश्रत का घर है, एक राम दश्रत घर बोले, यह बोडी जो है ना उसको बाबा ने बोला है, दश्रत का घर, एक राम घट घट बोले, इसका मिनिंग है मन, बाबा ने बोला है, मन जो है ना हमारा, इसका मन का जो अर्था है, दश्रत, सोरी, एक राम घट घट में बोले, एक राम का सकलपसा है, means यास्तित्व, उसका मिनिंग बाबा ने दिया है, आस्तित्व. एक राम सबका प्यारा, कौन हो दुसरा राम है, तो उजो शरीर में अपना आत्मा रहता है, जो परमात्मा का ही, एक अंश है, उसको बाबा ने कहा है, उजो आत्मा. तो वो जो आत्मा है उसको बाबा ने कहा है तो बाबा ने कहा है ये शरीर और मन ऐसे कड़ी रहती है इनकी शरीर है इसलिए मन है और मन है इसलिए शरीर है इसलिए हमें पुनर जल्म प्राप्त होता है अब देखो हम इतना कर्म करते हैं, इतना सौशकार जुटाते हैं अपने साथ, तो वो that forms mind, उसका क्या होता है, mind होता है, mind ऐसा कोई पार्ट नहीं शदिर का, तो हम जो कर्म करते हैं, अच्छे बुरे प्रेविये जनम में भी जो कर्म होया है, तो इनका एक मन बन गया है, तो वो जो मन है, वो जो सौशकार का बंचा है, तो वो कैसा एक करेगा, क्यांकि वो सौशकार तो एनिलेट करना है, तो कैसे एनिलेट करेंगे हम, तो इसलिए फिर पुनर जर्म अपराफ्त होता है, तो ऐसा ए जनम जनम का पुरा, जनम रुत्यु, जनम रुत्यु, जनम रु और मन एक दफे खत्म हो गया, यहनि कि when we stop the mind और हम मन के परेज आते हैं, तो खुदा का अस्तित्व दिखता है, हमें क्या दिखता है, खुदा का अस्तित्व, इसी रहे बाबा ने कहा कि रुशिमुने क्या करते हैं, they sit on the, ओ जो कोई बड़े-बड़े mountain है, उनके यहां मन जो है न, ओ एक सीधा line में आता है, ओ की दिन के बाद नश्ड भी होता है, और फिर ओ जो आदमी या सादू या कोई, ओ जो मुनी वर है, ओ खुदा को अमने सामने देखता हैं, और फिर एक दिन, ओ खुदा और वो सादक, या जो ओ प्रियकर और प्रियतम और प्रियकर, I say, दोनो, इकर्टा हुए। And that is the aim of life. I say, बबबाने जो कहा हुए। Baba, Baba said, Mind working is man. Yeah, mind working is man. Mind working fast is man. Mind working fast is man. Mind working slow is man. God in that situation. Mind is not working is God. Mind stop is God. Can you give me God's advice? Mind work.